तो हाय गाइस, कैसे हो? स्वागत आपका एक और नए supermarket game play video के अंदर। तो बेसिकली आज आप इस गेम का एंड करने वाले हैं। मीनवाइल यार आप इस गेम को थोड़ा बहुत नहीं खेलेंगे, बहुत ज़्यादा खेलेंगे और मैं आपको मेन मेन पार्ट दिखाने वाला हूँ। और इस छोटी सी दुकान को आज आप एक बड़े सुपरमार्केट में कन्वर्ट करने वाले हैं। और मेरे को भी नहीं पता ये दुकान कितनी बड़ी हो सकती है, बट ये बहुत बड़ी हो सकती है। यहाँ पर आप पीछे दीवार देख रहे हो ना, इस दीवार को आप तोड़ सकते हैं और मतलब ये बहुत बड़ी यहाँ तक हो गई थी कि यहाँ तक तो बनी सकती है, तो बना लेंगे। फिर इसके फ्लोर भी बनेंगे भाई, ये पूरी बिल्डिंग देख लो। तो इस हिसाब से ये दुकान यहाँ तक तो होगी होगी। तो छोटी सी सुपरमार्केट को आ चुका बहुत बड़ी सुपरमार्केट में कन्वर्ट करने का टाइम। तो भाई आज आप पैसा कमाने वाले हैं, तो काफ़ी मजा आने वाला आज के इस गेम प्ले वीडियो के अंदर। बट पहले यार वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। सिर्फ 50 लाइक का टारगेट है भाई, कंप्लीट करवा दो। मैं बहुत वीडियो बना रहा हूँ और मेरे को रिजल्ट नहीं मिल रहे, प्लीज़ लाइक कर दो यार, आपकी मेहरबानी होगी। तो लेट्स करते हैं वीडियो को स्टार्ट। ओके गाइस, सुबह के बज चुके हैं 8 और ये टाइम क्यों नहीं चल रहा? 8 बजे भाई, एक मिनट भी नहीं हो रही। धरती रुक चुकी होगी, धरती रुक तो नहीं गई, क्या पता भाई धरती हिलने वाली हो। तो आ, ऐसा भी हो सकता है घड़ी खराब हो गई हो। एनीवे ये बंदा वेटर लग रहा है मेरे को। हेलो, क्या तू मेरी दुकान में काम करेगा? क्योंकि मेरी दुकान बहुत बड़ी होने वाली है एक ना एक दिन। वैसे कहाँ पे जा रहा है भाई साहब तू? तो गाइस करते हैं दुकान को ओपन, लेट्स गो। अब हो चुका टाइम स्टार्ट और मेरे पास है वन थाउजेंड डॉलर। बहुत पैसा भाई, अंबानी हूँ मैं। एक हज़ार डॉलर इस गेम में बहुत ज़्यादा होता है सीरियसली। तो ये देखो साइकिल जो कि मेरी है, तो ये कस्टमर अपनी दुकान में आएगी आएगी और ये वेलकम बैक मैम, क्या चाहिए आपको? अ, तो इसने देख रही है, देख रही है भाई सारा प्रोडक्ट है यहाँ पे। ओए गई क्यों ये भाई, खाली गई। हेलो क्या चाहिए तेरे को? ये गलत बात है यार, सुबह बोनी करवा के जाओ हमारी। एक और मैम आ रही है। गाइस मेरे को ऐसा लगता है कि प्रोडक्ट कुछ कम है, मतलब वैसे अपने पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी सारे प्रोडक्ट है और सारे प्रोडक्ट है, बट जो ये लोग मांग रहे हैं ना वो अभी अपने खरीदना स्टार्ट करा नहीं। पहले मैं आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ, साइड हटो पहले। भाई साहब 3 डब्बे उठा लिए इसने, सस्ते का रखा है मैंने राइस को। तो ये बासमती राइस है, मार्केट प्राइस इसका छः पॉइंट फोर एट डॉलर है एंड मैं इसको five point three zero dollar बेच रहा हूँ और पीछे से थ्री पॉइंट सेवन जीरो डॉलर से आ रहे हैं। तो बिजनेस पे थोड़ा ध्यान देते हैं। सबसे पहले तो ये दो पेटी इनको जचाओ, यहाँ पे आ, इनको सेट कर दिया जाए। ये लो जी। तो सबसे पहले चलते हैं मार्केट के अंदर और देखते हैं क्या सामान अपने पास नहीं है। कैरल देखो, आ, कैरल कैरल नहीं है क्या? नहीं है भाई, कैरल ख़त्म हो चुके हैं, कैरल ऐड करो। ब्रेड नहीं है, ब्रेड पड़े हुए हैं, ऐड कर दो। फिर भी आटा ऐड कर दो, ऑयल ऐड कर दो, पास्ता है, सूसू है, बोतल वाटर है, चीज़ चीज़ अपने पास पड़े हुए है भाई, फिर भी ऐड कर दो। कॉफ़ी डार्क रोस्ट पड़े हैं, एग पड़े नहीं है, मिल्क नहीं है, टी ब्लैक है, चॉकलेट बार ये भी ऐड कर दो। तो दो सौ इकतीस दो सौ उनतालीस डॉलर की शॉपिंग हो चुकी है, परचेज करते हैं, लेट्स गो भाई। आज का सामान भाई किसने खिंडाया यार, एक तो डिलीवरी बॉय ना सच्ची भाई गधा एक नंबर का। और यहाँ पे इंटरनेशनल डिलीवरी लिखा आ रहा है, मीन्स कोई बाहर से ये सामान आया, बट इस देश के अंदर ऑरेंज जूस नहीं बनते क्या, मेरे को एक बात बताओ। तो जल्दी से गाइस यहाँ पे सामान सेट कर दे। तो ये वाली अलमारी बिल्कुल खाली हो चुकी थी। तो यार देख रहे हो ना, अपना सामान बहुत ज़्यादा बिक रहा है और कस्टमर नाराज़ होंगे तो दोबारा नहीं आएंगे, और दोबारा नहीं आएंगे इट मीन्स अपनी सेल काफ़ी कम होगी। और मैंने सुना है कि एक और नई दुकान अपने कंपटीटर में खुली है, तो वो चीज़ अपने बहुत गलत होगी। तो यहाँ पे चीज़ डाल दो, चीज़ पड़े हुए थे बट एक पीस के लिए मेरे को पेटी रखनी पड़ रही है। क्या गलत जमाना आ चुका है भाई साहब। और ये खाली हाथ गई। हेलो रुको रुको, तो यहाँ पे सेट करो। तो गाइज ग्यारह सौ सात डॉलर है मेरे पास, और अगर मेरे को वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट चाहिए तो मेरे को अलमारी बढ़ानी पड़ेगी, क्योंकि अलमारी और नहीं है। उनतालीस डॉलर का बिल पे करो, पैंतीस डॉलर का रेंट पे करो। और आज सुबह मैं एक हज़ार डॉलर कुछ लाया था, और इतने ही डॉलर मेरे पास पड़े हुए हैं। गलत बात है यार, मतलब कमाई हुई नहीं अपनी, मैं पूरा दिन मेरा चला गया और कमाई नहीं हुई है। देखो ये चीज़ें गलत हैं। अब यहाँ पे देखो क्लीनर हो चुका है, हैंड शॉप हो चुका है, टॉयलेट पेपर हो चुका है, शैम्पू हो चुका है। तो इनके मेरे को लाइसेंस लेने पड़ते हैं, और वो साढ़े सात सौ डॉलर का भाई, साढ़े सात सौ डॉलर लगने वाले यार। लेट्स गो भाई। अब नए प्रोडक्ट अवेलेबल हो चुके हैं मार्केट के अंदर, तो बट मेरे को एक अलमारी भी लेनी पड़ेगी ना। तो प्रोडक्ट है कहाँ पे पहले वो देखो। एक तो अ, ये रे भाई टॉयलेट पेपर आ चुका है इकतालीस डॉलर का, शैम्पू है चवालीस डॉलर की पेटी है भाई, और बारह पीस आएंगे। हैंड शॉप नौ डॉलर की पेटी है, दो ऑर्डर कर लो। तो एक सौ तेरह डॉलर का बिल बन चुका है। और ये पता क्या, डिश डिश वॉशर टैबलेट, बर्तन धोने की कोई होगी, एक सौ उनसठ डॉलर का भाई। क्लीनर है उन्नीस डॉलर का, तो तीन सौ दस डॉलर का बिल बन चुका है। दुकान को करते हैं close, press enter to finish the day, let's go. Day forty seven complete. उन्नीस कस्टमर आज खाली गए थे, उनको प्रोडक्ट मिला नहीं था। तो अब मैंने साढ़े सात सौ डॉलर का नया लाइसेंस ले लिया, तो अब तो ये कम होंगे। सेटिस्फाइड कस्टमर सिर्फ पाँच, फाइव एट्टी डॉलर की ही सेल हुई थी। Let's go guys, welcome back to new day. तो सबसे पहले करते हैं दुकान को ओपन, टन टन, ओपन हो चुकी है। अब आते हैं मार्केट में और तीन सौ दस डॉलर का सामान परचेज कर लेते हैं। तो एक सौ छः डॉलर बचे भाई। मैं बहुत ज़्यादा गरीब हो चुका हूँ। एक टाइम पर अपने पास पैसा ही पैसा था और आज अपा बहुत गरीब हो चुके यार।
सबसे पहले तो आटा सेट करो। और एक अपने पास अलमारी भी नहीं है, एक तो अलमारी लेनी पड़ेगी, वो पता नहीं कितने डॉलर की आएगी। कहाँ पर लगाऊंगा यार, जगह ही नहीं है। ये वाली पेटी जगह नहीं है सर जी, रुको इसको भाई खुला छोड़ दिया। चलते हैं। कुड नॉट फाइंड मिक्स नहीं मिला, वैगी मिक्स नहीं मिला भाई। मैं सारे प्रोडक्ट लाऊंगा। फर्नीचर पर आते हैं और 200 डॉलर की अलमारी, अलमारी ले रहा हूँ भाई मैं, क्या ले रहा हूँ भाई साहब, हर चीज़ महंगी पे महंगी। और यहाँ पे क्या था, टी रोस्ट था यार, मंगवाओ मंगवाओ। तो 190 डॉलर हो चुके हैं फाइनली गाइस, 203 डॉलर हो चुके हैं। तो फर्नीचर पे आते हैं, इसको ऐड टू कार्ट करते हैं और बाकी आइटम को रिमूव कर देता हूँ जल्दी से पहले मैं। तो लेट्स गो भाई साहब, अलमारी आ चुकी है, इतनी बड़ी अलमारी यार। तो अलमारी को अब फेंक को इतने इसको लगाओ। अलमारी आ चुकी है, नया सामान सेट कर दो। सबसे पहले मैं इसको सेट करूँगा यहाँ पे। तो इसका प्राइस क्या होगा भाई, इसमें इस टकले की फोटो लगी हुई है, समझ रहे हो भाई कितनी बुरी शक्ल है, सेल कम होने वाली है मेरी। और ये टकला भी अच्छा नहीं लगता मेरे को। तो इसका प्राइस है थ्री डॉलर, वो भी मार्केट के अंदर। मैं इसको थ्री पॉइंट फाइव जीरो में सेल करने वाला हूँ। लेट्स गो। और इसमें क्या है, इसमें जो भी है इसको यहाँ पे लगाया जाए। यार ये तो दो अलमारी खाएंगे पूरी, कोई ना। मार्केट में बीस डॉलर भाई, इतना महंगा। तो, तो इसको तेईस में बेच सकते हैं आप। यार ये चीज़ें मेरे को सही लगी, मतलब वो पीस बहुत महंगा है और आया भी पीछे से काफ़ी महंगा। ये फिर से तो इसको इधर सेट कर दिया जाए। इसमें है क्या, इसको मार्केट प्राइस जितना ही बेचूंगा मैं, क्योंकि सारी आइटम महंगी करूंगा तो अपनी दुकान का नाम महंगे वाली शॉप हो जाएगा बाहर।
Okay.
नए प्रोडक्ट आ चुके हैं मार्केट के अंदर, क्या बात है। तो कस्टमर भी लेने लग चुके हैं। आई थिंक किसी ने एक पीस उठाया था, दो तीन पीस उठाए थे, क्या बात है। छः डॉलर मार्केट रेट है इसका। मैं इसको five point five, five point nine nine, सही है ना? लेट्स गो. और वो बंदी इसको ले गई और इसका मैंने प्रोडक्ट प्राइस सेट नहीं करा था, तो एक दो तीन चार पीस फ्री में गए भाई। हो गया नुकसान, क्योंकि वो जीरो उसका प्राइस सेट हो रखा था उस टाइम पे, तो काफ़ी बड़ा नुकसान हुआ। और ये अलमारी में आ तो रहे हैं और इतने बड़े आ रहे हैं भाई साहब ने पूरी अलमारी खा ली। पंद्रह डॉलर इसका मार्केट प्राइस, मैं इसको सत्रह में बेचूंगा, दो डॉलर एक्स्ट्रा। तो यहाँ पे काफ़ी सारा आइटम खत्म हो चुका है। चॉकलेट चाहिए, केक चाहिए, कैंडी चाहिए, पास्ता और बटर। वेल गाइज फाइनली मैंने यहाँ का सामान सेट कर दिया। डे को करते हैं फिनिश और डे फोर्टी एट कंप्लीट। अठारह कस्टमर आज खाली गए थे। तो स्टार्ट नेक्स्ट डे भाई। केक का प्राइस बढ़ा है, एप्पल का प्राइस कम हुआ है। दो पॉइंट बावन इसका मार्केट प्राइस आ चुका है, इसको तीन डॉलर में कर दिया जाए। और एप्पल जूस ये रहा, मार्केट प्राइस इसका two point eight, two point two four dollar भाई, पहले और ज़्यादा था, ये कम हुआ है। तो मैं तो काफ़ी सस्ते में बेच रहा था, अब इसको भी महंगा कर दिया जाए। ओके गाइस, अब आ चुका है डे को फिनिश करने का टाइम। नौ बज चुके हैं और ओए हरामी कहीं के साले तेज बन रहा था, सिक्योरिटी का हायर करना पड़ेगा मेरे को। छियालीस डॉलर का बिल, चौंतीस का बिल, पैंतीस का रेंट, एक सौ तिरपन डॉलर आज के मेरे बचे हुए हैं। कमाई बिल्कुल भी नहीं हो रही भाई यार, मैं पूरा दिन बेच रहा हूँ सामान, सिर्फ कुछ ही डॉलर की कमाई होती है। तो वो चीज़ ऑर्डर करनी पड़ेगी मेरे को, वो मैं कल करूँगा। तो मैं प्राइस को बढ़ाने की सोच रहा हूँ। तो यार मैं सारे प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ाने वाला हूँ। अब मैं इसका three point nine four dollar है मार्केट में, तो मैं इसको चार में बेचूंगा। अब मैंने डिसाइड कर लिया कि हर प्रोडक्ट का प्राइस मैं बढ़ाऊंगा, क्योंकि कमाई भाई मेरी हो नहीं रही, मतलब एंड में कुछ बचता नहीं है यार। मैंने देख ली चीज़ें। इसकी सैलरी जाती है एटी डॉलर, रेंट जाता है और इलेक्ट्रिसिटी, तीन मैं बिल पे कर रहा हूँ डेली का। सौ डेढ़ सौ डॉलर मेरा डेली का खर्चा है और वही मेरी कमाई होती है। तो गाइज अब मैं नहीं सहने वाला, अब टाइम टू मूव। अब हमें प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ाना चाहिए, वो भी बहुत ज़्यादा। अब मिल्क देखो यार, ये बारह डॉलर इसका मार्केट प्राइस है, मैं इसको ग्यारह में बेच रहा हूँ और पीछे से मेरे को चार डॉलर में आता ही है, तो अब से मैं इसको तेरह में बेचूंगा, ताकि अबे तेरह भाई एक सौ तीस नहीं, दो पॉइंट एट टू डॉलर है, मैं इसको बेचने वाला हूँ थ्री पॉइंट जीरो जीरो के अंदर। छः पॉइंट सिक्स नाइन है इसका मार्केट प्राइस, सेवन पॉइंट जीरो वन में बेचूंगा। क्या बात है। बटर की बात करें फाइव पॉइंट टू सेवन इसका मार्केट प्राइस, छः पॉइंट टू सेवन करूँगा यार। अब हर प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ने वाला है। वेल गाइज फाइनली मैंने सारे प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ा दिया, क्योंकि यार पहले ना मैं मार्केट प्राइस से भी कम प्राइस में प्रोडक्ट को बेच रहा था, तो कस्टमर ज़्यादा आ भी नहीं रहे थे, मेरे को कोई फ़र्क नहीं दिखा। तो यार अब पैसे कमाने पर अपन को फोकस करना है। दुकान की अपनी एडवर्टाइजमेंट बहुत हो चुकी है, डिस्काउंट बहुत दे दिया, तो अब करते हैं finish the day. Day forty nine complete. चौदह कस्टमर है जो सेटिस्फाइड नहीं हुए, दस कस्टमर आज सेटिस्फाइड हुए हैं, क्योंकि आज मैंने लगभग सारा आइटम पहले से रखा था। तो छः सौ सत्ताईस डॉलर की सेल हुई है, क्या बात है। अब देखते कल कितने डॉलर की सेल होगी कि आज अपने प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ा दिया। गुड मॉर्निंग गाइस, सुबह हो चुकी है, दुकान को करते हैं ओपन, लेट्स गो। तो पहले देखते हैं कौन कौन से सामान नहीं है। ब्रेड मंगाऊंगा, मिल्क मंगाऊंगा, यहाँ पर कैरल नहीं है, बाकी तो सारे आइटम है। इधर क्या था, एक एप्पल जूस बस। कुड नॉट फाइंड सोडा। यार मेरे को बेसिकली सच्ची बता रहा हूँ गाइस, मैं काफ़ी तंग आ चुका हूँ, सीरियसली काफ़ी तंग आ चुका हूँ मैं। तो अब देखते गाइस आज कितने डॉलर की सेल हुई होगी। बेसिकली साढ़े पाँच सौ डॉलर मेरे पास आज के डे में बचे हुए हैं, तो हिसाब लगा लो आज अच्छी खासी सेल हुई है। एक्सपेंसिव मिल्क एक्सपेंसिव है, हाँ जी एक्सपेंसिव है, तू गरीब हरामी निकल, तेरे जैसे कस्टमर को चाहिए भी नहीं वैसे। Cola soda is too much expensive, four point three three dollar की यार, तू गरीब है यार। डे फिफ्टी कंप्लीट और आज सात सौ बाईस डॉलर की सेल हुई है यार, प्रोडक्ट के प्राइस क्या बढ़ा दिए, सेल ही बढ़ गई अपनी। ये सही है यार, मेरे को ये चीज़ें अच्छी लगी। और आठ कस्टमर बिल्कुल खाली गए, उन्नीस कस्टमर ऐसे जो खाली गए बट कुछ ना कुछ लेके गए थे। Okay guys, welcome back to new day और नई लाइफ। तो दुकान करते हैं ओपन। सबसे पहले ना मैं बिल पे करने वाला हूँ, जो कि कल मैंने नहीं करा था। बैंक में आते हैं और मैनेजमेंट में आते हैं, बिल्स में छियालीस डॉलर, सताईस डॉलर, आज का रेंट कंप्लीट, चार सौ इक्यानवे डॉलर बचे हुए हैं। एक सौ उनतालीस डॉलर की शॉपिंग ख़त्म, तीन सौ अड़तालीस। आज मैं नई अलमारी लेने वाला हूँ और कल मैं नया प्रोडक्ट लाइसेंस लेने वाला हूँ। तो सोच रहा हूँ आज मैं दोनों चीज़ें ले लूँ, बट मेरे को नहीं लगता पैसे बचेंगे। पैसे बचने चाहिए क्योंकि मेरे पास सामान काफ़ी सारा है। अब सामान ऑर्डर नहीं करना पड़ेगा भाई, सामान सारा पड़ा हुआ है। देखे तो वैसे ये बहुत ज़्यादा बिक रहे हैं, इनका प्राइस मैं और हाई करने वाला हूँ। फर्नीचर में चलते और एक अलमारी दो सौ डॉलर की खरीद लेता हूँ क्योंकि पाँच सौ नवासी डॉलर मेरे पास पड़े हुए हैं। तो आज मेरे को लाइसेंस और अलमारी दोनों खरीद लूँगा, मेरे को जहाँ तक लगता है। तो शॉपिंग करते हैं, लेट्स गो। टनटने, नई अलमारी आ चुकी है। सबसे पहले मैं, भाई ये टूटने वाला है यार, अबे गजब। पहले अलमारी रुको, रुक, इसको लाओ, सोडा को सर जी यहाँ पे सेट करो। सोडा ख़त्म भी हो गया एक अलमारी में, तो इसमें क्या है, नमक, नमक बेसिकली ख़त्म हो ही चुका था, हो ही चुका है यार। मैं सही टाइम पे मंगवाता हूँ चीज़ों को। ख़त्म करो इसको। और अब ये कहाँ पे सेट होगी, इसके लिए यहाँ पे जगह बनवानी पड़ेगी मेरे को। यहाँ से भाई ले लेंगे। तो अब क्या करें, छः सौ उनतालीस डॉलर, नए डॉलर का भी लाइसेंस अपन ले सकते हैं आज, आज में पाँच बाईस हुए भाई हो जाएंगे साढ़े सात सौ डॉलर। कोई ना, फिनिश द डे करते हैं, लेट्स गो भाई। कितने की सेल हुई होगी आज? सात सौ अठानवे डॉलर की भाई। भाई सच्ची यार आठ सौ डॉलर डे का फर्स्ट टाइम हुआ इतना पैसा, मैं मान गया। स्टार्ट नेक्स्ट डे करते हैं, लेट्स गो. दुकान करते हैं ओपन। सबसे पहले आप करते हैं सामान को ऑर्डर। ढाई सौ डॉलर गए अपने। और आज मैं लेने वाला हूँ नए प्रोडक्ट के लाइसेंस। अलमारी आ चुकी है नई अलमारी तो अपन ने कल लगा दी थी, तो आज नए प्रोडक्ट के लाइसेंस लूँगा और फिर नए प्रोडक्ट ऑर्डर करने वाला हूँ। तो कुछ ऐसा अपना है सीन। सबसे पहले इसको कर दो यहाँ पे सेट। और भाई यहाँ पे क्या था, ओ वेल गाइज फाइनली अपने पास हो चुके हैं आठ सौ डॉलर यार। तो अब आ चुके हैं यार एट फोर सिक्स डॉलर, बहुत ज़्यादा सेल हो रही यार, अनएक्सपेक्टेड सेल। तो चलते हैं मैनेजमेंट के अंदर। पहले बिल मैं नहीं पे करने वाला, पहले आता हूँ लाइसेंस के अंदर। और साढ़े सात सौ डॉलर का नया लाइसेंस जहाँ पे चीज़ चीज़ शुगर पाउडर मिलेगा। ये पांच नए प्रोडक्ट ऐड कर लेते हैं। लेट्स गो भाई, न्यू प्रोडक्ट अवेलेबल। भाई मज़ा आ गया यार। तो अब इसको और स्क्रॉल कर सकते हैं ऐसे ही। और हनी ले लेता हूँ सेवेंटी नाइन डॉलर में, चीज़ ट्वेंटी सेवन डॉलर में, और चीज़ ये वाला फिफ्टी चीज़ ए वाला ट्वेंटी फाइव डॉलर में यार, एक सौ बत्तीस डॉलर बन चुके हैं और मेरे पास सिर्फ एक सौ छब्बीस डॉलर है। बाकी तीन प्रोडक्ट और हैं जो कि मैं अभी नहीं लेने वाला, आ, मैं कल लाऊंगा वो तो, बट पहले जल्दी से यार एक सौ बत्तीस डॉलर करवा दो। एक सौ अड़तालीस तो परचेज करता हूँ। लेट्स गो, नए प्रोडक्ट आ चुके हैं, देखता हूँ कैसे हो गए। मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटमेंट हूँ। इसको फ्रिज में रखने पड़ेंगे, पैसा बर्बाद भाई, फ्रिज लाना पड़ेगा यार। इसको मैंने यूं ही मंगवा लिया, अब मैं इसको कहाँ पर रखूँ? देखो जगह भी नहीं है यहाँ पे। इसको इसके ऊपर रख सकता हूँ क्या? चलो एक चीज़ तो सही है। आ, ये दो हम शकल कैसे लग रहे हैं यार भाई। फ्रिज फ्रिज लाना पड़ेगा, पहले बोल देते फ्रिज में आएगा। ये हनी तो आएगा ना इधर, हनी आएगा, हनी आएगा। हनी ने मेरे को खुश कर दिया। आई लव हनी भाई। एक प्रोडक्ट तो आया। तो सबसे पहले हनी का प्राइस सेट कर देता हूँ। ग्यारह पॉइंट बीस डॉलर इसका मार्केट प्राइस है, तो तेरह में बिकेगा ना ये। बहुत महंगा चीज़ है भाई ये। और आज एक ये वाला ख़त्म होने वाला है, ये वाला, और ये क्लीनर ख़त्म हो चुके हैं। देखो करते हैं फिनिश, लेट्स गो। एटी डॉलर की सैलरी कटेगी और अपने पास सिक्सटी नाइन ही डॉलर थे, कोई ना। तो आज हुई है सेल छः सौ छः डॉलर की। कल से बहुत कम सेल हुई है। आज चौदह कस्टमर खाली हाथ गए हैं यार, और चौदह कस्टमर बोल रहे हैं कि प्रोडक्ट एक्सपेंसिव है तो मेरे को सस्ते करने पड़ेंगे, और सेल कम हुई है। तो गाइज अब इसको नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो से लगे वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।